हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग फिर से chemistry का फर्स्ट चैप्टर, जैसे कि आप देख रहे हैं, रासायनिक अभिक्रिया समीकरण का vvi प्रश्न आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए लेकर आए हैं। हम आपको बता दें, इस पीडीएफ में जितने भी सारे प्रश्न हैं उसे तीन माध्यम से तैयार किया गया है। एक आपके एनसीईआरटी के महत्वपूर्ण प्रश्न डाले गए हैं और दूसरे जो पिछले एग्जाम में आपके हैं प्रीवियस ईयर वो सभी क्वेश्चन डाले गए हैं, और तीसरे जो आपके आने वाले एग्जाम में बहुत अधिक संभावना है जो वही क्वेश्चन आए उसको डाला गया। अतः आप इसे हमेशा रिवीजन करते रहिएगा। इस पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम, उसे ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं। देखिए एक नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन ऑक्सीकरण की क्रिया नहीं है? ए दहन, बी श्वसन, सी भोजन का पचना, डी अवक्षेपण। इसका सही आंसर हो जाएगा डी अवक्षेपण। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, संगमरमर का रासायनिक सूत्र है ए सी ए सी ओ थ्री। इसका सही आंसर यही हो जाएगा। चलिए अब हम अगला प्रश्न तीन नंबर पे आते हैं। देखिए तीन नंबर प्रश्न है, किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है? ए चांदी, बी सोना, सी सीसा, डी लिथियम और सोडियम। इसका सही आंसर हो जाएगा डी लिथियम और सोडियम। आइए अब हम लोग अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या चार पे आते हैं। देखिए प्रश्न संख्या चार है, धातु के साथ अभिक्रिया करके जल कौन सा गैस उत्सर्जित करता है? ऑप्शन ए है हाइड्रोजन, बी है नाइट्रोजन, सी है सी ओ टू, डी है ओ टू। इसका सही आंसर हो जाएगा ए हाइड्रोजन। अब हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर पे। देखिए अगला प्रश्न पाँच नंबर है, खड़िया का रासायनिक सूत्र क्या है? ए में M G C O three, B में सी ओ, सी में C A C O three, D में सी ए का होल्ड एच सी ओ थ्री। इसका सही आंसर हो जाएगा सी, जिसे काको थ्री भी बोलते हैं। चलिए अब हम अगले प्रश्न पे चलते हैं। आइए हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। देखिए प्रश्न संख्या छः है, एक अभिक्रिया दिया हुआ है, यह पूछ रहा है कौन सी अभिक्रिया है? उपचयन, संयोजन, उभयगामी, रेडॉक्स। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रेडॉक्स। आइए अब हम लोग अगले प्रश्न पे चलते हैं, जो प्रश्न संख्या सात है। देखिए सात नंबर प्रश्न है, इसमें भी फिर एक बार समीकरण दिया हुआ है, यह पूछ रहा है किस प्रकार का समीकरण है। ए में है वियोजन, बी में है संयोजन, सी में उभयगामी, डी में है प्रतिस्थापन। इसका सही आंसर हो जाएगा ए वियोजन। ये दोनों प्रश्न पिछली बार पूछा गया है। चलिए अब हम चलते हैं अगला प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या आठ, निम्न में से कौन सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक है? क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। इसका सही आंसर हो जाएगा बी फ्लोरीन।
चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न प्रश्न संख्या नौ पे चलते हैं। देखिए प्रश्न संख्या नौ है, खाने वाले पैकेट में कौन सा गैस भरा होता है? A hydrogen, B oxygen, C nitrogen, D ammonia. इसका सही आंसर हो जाएगा सी, उसमें नाइट्रोजन भरा होता है। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न संख्या चलते हैं, प्रश्न संख्या दस पे, श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है? एक अपचयन, बी उपचयन, सी ऊष्माक्षेपी, डी संयोजन। इसका सही आंसर हो जाएगा सी ऊष्माशोषी। अब हम लोग अगले प्रश्न प्रश्न संख्या ग्यारह पे आते हैं। देखिए प्रश्न संख्या ग्यारह है, कौन सा कमरे के ताप पर द्रव होता है? A M G, B A G, C N A, D H G. इसका सही आंसर हो जाएगा डी पारा। आइए हम लोग अगले प्रश्न में चलते हैं। देखिए प्रश्न संख्या बारह है, दूध से दही बनना कैसी प्रक्रिया है? ए भौतिक, बी रासायनिक, सी ए और बी, डी कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा बी रासायनिक प्रक्रिया। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या तेरह पे। देखिए प्रश्न संख्या तेरह है, श्वसन में अंतिम उत्पाद है। ए में सी ओ टू और एच टू ओ, बी में सी ओ टू और ऊर्जा, सी में एच टू ओ और ऊर्जा, डी में है सी ओ टू एच और एच टू ओ और ऊर्जा। इसका सही आंसर हो जाएगा ए सी ओ टू और एच टू ओ। आइए अब हम अगले प्रश्न पे चलते हैं और अगले पेज पे भी प्रश्न संख्या चौदह पे। देखिए प्रश्न संख्या चौदह है, सिल्वर क्लोराइड का रंग कैसा होता है? ए में है हरा, बी में है श्वेत, सी में है पीला, डी में है उजला। इसका सही आंसर हो जाएगा बी श्वेत। चलिए अब हम लोग चलते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर पर। देखिए प्रश्न पंद्रह है, अभिक्रिया इतना में कौन सा पदार्थ ऑक्सीकारक है? A H two S, B C L two, C S, D H C L. इसका सही आंसर हो जाएगा बी सी एल टू। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न जो प्रश्न संख्या सोलह है इस पे आते हैं। प्रश्न संख्या सोलह है, निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ फोटोग्राफी में प्रयुक्त होता है? A G, A G N O three, A G B R, A G O two O. इसका सही आंसर हो जाएगा सी ए जी बी आर. आते हैं अगले प्रश्न सत्रह पे। देखिए सत्रह नंबर है, निम्न में से कौन सा पदार्थ बिना ज्वाला का जलता है? ए है केरोसिन, बी है मोमबत्ती, सी है कोयला, डी है मीथेन गैस। इसका सही आंसर हो जाएगा सी कोयला। आइए अब हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या अठारह है, सोडियम में परमाणुओं की संख्या कितनी होती है? इसका सही आंसर हो जाएगा बी ग्यारह। आते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। लाफिंग गैस का रासायनिक सूत्र है, ए में एन टू, बी में है सी ओ टू, सी में एच एन ओ और डी में है एन टू ओ। इसका सही आंसर हो जाएगा डी एन टू ओ। अब लोग चलते हैं अगले प्रश्न पे। देखिए अगला प्रश्न है बीस, बीस नंबर प्रश्न है, रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को कहा जाता है। ए अभिकारक, बी उत्पाद, सी में ए और बी, डी में कोई नहीं। इसका आंसर हो जाएगा ए अभिकारक। यह 2020 में पूछा हुआ है। आइए अब हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या इक्कीस पे। देखिए प्रश्न संख्या इक्कीस है, समीकरण दिया हुआ है और पूछ रहा है, है एक संयोजन अभिक्रिया, अवक्षेपण अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रिया, उदासीनीकरण। इसका सही आंसर हो जाएगा ए, यह संयोजन अभिक्रिया है। अगला प्रश्न बाईस है, फिर से एक बार इसमें समीकरण दिया हुआ है, उपयुक्त रासायनिक अभिक्रिया है। ए में विस्थापन अभिक्रिया, बी में संयोजन अभिक्रिया, सी में द्विविस्थापन अभिक्रिया, डी में इनमें कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा ए विस्थापन अभिक्रिया। आइए अब हम लोग चलते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तेईस पे। देखिए प्रश्न संख्या तेईस है, निम्नलिखित में से कौन सबसे कम अभिक्रियाशील धातु है? ए में है एल, बी में है जेड एन, सी में एफ ई, डी में है एम जी। इसका सही आंसर हो जाएगा सी एफ ई। आइए अब हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न चौबीस पे। जिंक तथा सल्फ्यूरिक अम्ल के बीच अभिक्रिया में से निम्नलिखित में से कौन सी गैस निकलती है? O two, C O two, H two, N two. इसका सही आंसर हो जाएगा सी एच टू। चलिए अब हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। देखिए अगला प्रश्न है, चलिए अब हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न 25 पे। देखिए 25 प्रश्न है, जब किसी अभिक्रिया के समय किसी पदार्थ में ऑक्सीजन की वृद्धि होती है तो निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? ए उपचयन, बी अपचयन, सी संक्षारण, डी कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा ए उपचयन। चलिए अब हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 26 है, इलेक्ट्रॉन के हस्तांतरण से बने यौगिक क्या कहलाते हैं? ए वैद्युत यौगिक, बी कार्बन, सी सहसंयोजी, डी कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा ए वैद्युत यौगिक। चलिए अब हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न पे, प्रश्न संख्या 27 पे। देखिए प्रश्न संख्या 27 है, निम्न में से कौन सा उत्पाद लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर प्राप्त होता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ए। चलिए अब हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न, प्रश्न संख्या 28 पे। अवक्षेपण अभिक्रिया में से किस प्रकार का लवण प्राप्त होता है? ए में है विलय, बी में है अविलय, सी में ए और बी, डी में कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा बी अविलय। चलिए अब हम लोग चलते हैं उनतीस नंबर प्रश्न पे। उनतीस नंबर प्रश्न है, सीएनजी का मुख्य अवयव है। ए है प्रोपेन, बी है इथेन, सी है मीथेन, डी है एमीन। इसका सही आंसर हो जाएगा सी मीथेन। अब अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न है तीस, रासायनिक अभिक्रिया के दौरान किसी पदार्थ से ऑक्सीजन का ह्रास होना क्या कहलाता है? ए में उपचयन, बी में अपचयन, सी में संक्षारण, डी में कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा बी अपचयन। चलिए अब हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न, प्रश्न संख्या बत्तीस पे। विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र है। इसका सही आंसर हो जाएगा बी।
C A O C L two. अब अगला प्रश्न बत्तीस पे आते हैं। एक रासायनिक अभिक्रिया दिया हुआ है, इसे पूछ रहा है कौन सा कथन सत्य है। एक कार्बन अपचयित हो रहा है, यही आंसर सही हो जाएगा, ए कार्बन अपचयित हो रहा है। चलिए अब हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न पे, प्रश्न संख्या तैंतीस पे। देखिए प्रश्न संख्या तैंतीस है, साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है? ए अवक्षेपण, बी ऊष्माक्षेपी, सी ऊष्माशोषी, डी संयोजन। इसका सही आंसर हो जाएगा बी ऊष्माक्षेपी। चलिए अब अगले प्रश्न पे चलते हैं, प्रश्न संख्या चौंतीस पे। तांबे के वस्तुओं पर हरी परत का जमना क्या कहलाता है? ए उत्सर्जन, बी अवकरण, सी ऑक्सीकरण, डी संक्षारण। इसका सही आंसर हो जाएगा डी संक्षारण। चलिए अब हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न पैंतीस पे। देखिए पैंतीस प्रश्न, अंगूर का किण्वन करना क्या कहलाता है? ए रासायनिक परिवर्तन, बी भौतिक परिवर्तन, सी ए और बी, डी कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा ए रासायनिक परिवर्तन। आइए अब हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न पे। एलपीजी का मुख्य घटक कौन सा है? इसका सही आंसर हो जाएगा सी ब्यूटेन। अगला प्रश्न सैंतीस है, नमक का रासायनिक सूत्र क्या है? A Z N C L, B N O two, C H two S O four, D N S C L. इसका सही आंसर हो जाएगा डी एन एस सी एल। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं, प्रश्न संख्या अड़तीस पे। देखिए प्रश्न संख्या अड़तीस है, सोडियम को केरोसिन तेल में डुबाकर क्यों रखा जाता है? ए उड़ने से बचने के लिए, बी ओ टू से अभिक्रिया से बचने के लिए, सी स्वतः जलने के लिए बचने के लिए, बी ए और बी। इसका सही आंसर हो जाएगा सी ऑक्सीजन की अभिक्रिया से बचने के लिए। आइए अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं। आइए अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं। देखिए प्रश्न संख्या उनचालीस है, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया में क्या होता है? ए प्रकाश का अवशोषण, बी प्रकाश का उत्सर्जन, सी प्रकाश का अपघटन, डी कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा ए प्रकाश का अवशोषण। अब चलिए सबसे लास्ट प्रश्न है, प्रश्न संख्या चालीस। देखिए प्रश्न संख्या चालीस है, यह एक अभिक्रिया दिया हुआ है, इसमें पूछ रहा है रासायनिक अभिक्रिया किस प्रकार की है? संयोजन अभिक्रिया, विस्थापन अभिक्रिया, द्विबंध अभिक्रिया, डी कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा बी विस्थापन अभिक्रिया। ये सभी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न थे, अतः आप इसे हमेशा रिवीजन करते रहिएगा। इसमें से आने के बहुत ही अधिक संभावनाएं हैं कि सेम टू सेम क्वेश्चन ही आपके आने वाले एग्जाम में आ जाए। इसी तरह हम लोग सभी सब्जेक्ट के वीडियो लाते रहेंगे, vvi महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। इसलिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए, चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। तब तक के लिए जय हिंद।